एक underwater submarine को operate करने के लिए उसमें 70 से 150 crew members होते हैं पानी के अंदर होने के कारण सब्मरीन की हर एक इंच जगा का इस्तमाल किया जाता है क्योंकि पानी के जितना नीचे सब्मरीन जाती है उतना ही ज्यादा pressure उसके उपर बढ़ता है एक सब्मरीन में maximum दो bathroom होते हैं और दो ही toilet होते हैं इसके अलावा captain और important officers के लिए अलग से toilet होते हैं space के अलावा सब्मरीन में पानी भी बहुत ही ज़ादा important commodity होती है और इसलिए crew members कहीं दिनों में एक ही बार नहाते हैं जावर के लिए इस तरह के छोटे compartments का इस्तमाल किया जाता है वैसे सब्मरीन में sea water को filter किया जा सकता है लेकिन crew members को 4-5 मिन तक ही shower करने को मिलता है जिसे की energy और resources को बचाया जासेगे वेस्ट वाटर को compressed tanks में रखा जाता है क्योंकि अगर directly इन्हें सब्मरीन के भाहर निकाल दिया जाएगा तो उससे सब्मरीन की buoyancy पर फरक पड़ेगा जिसे उसे control करना काफी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा